दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए नए बिजनेस आइडियाज और नए नी जैनकारी के वाला के लिए और असानी से महीने के 2-5 लाग तो असानी से कमा ही लोगे तो बहुत ही असान बिजनेस है पूरी वीडियो एंड तक जरूर देखें हम इसमें पूरी मशीनवी की बात करेंगे क्या प्राफिट मारजन है उसकी बात करेंगे तो वीडियो एंड तक जरूर देखें तो चलिए का जो यह बिजनेस आइडिया है यह नोटबुक रिजिस्टर मैनुफेक्चरिंग बिजनेस के बारे में यानि की कापी किताबे बनाने का बिजनेस दोस्तों आप इसको कम इन्वेस्टमेंट से लेके ज्यादा इन्वेस्टमेंट तक शुरू कर सकते हो जैसे का आपका रिजिस्टर डाइडी नोटपैट सब कुछ बना सकते हो दोस्तों वीडियो में जो आप मशीन देख रहे हो यह फुली आटोमेटिक मशीन है इसमें आप सभी टाइप का बड़ा शोटा नोटबुक रिजिस्टर बना सकते हो ऐसे कि आपको मैनूल मशीन चाहिए तो मैनू क्या उनका प्रोडक्शन कापैस्टी होता है और क्या उनमें प्रॉफिट मार्जन होता है तो दोस्तों आज हम सेमी आटोमेटिक वीडियो मशीन का देखेंगे तो चलिए मशीन के बारे में जान लेते हैं सबसे पहले आता है आपका स्टिचिंग मशीन मोटराइज जिसमे आपको मोटर से मरलब पैडल दबाना है और आटोमेटिक लिए आपका पेन लगता जाएगा जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हो इसका प्रोडक्शन भी आपका काफी हो जाता है इसमें आपका ट्पैंड करता है मैन पावर पे कि उसका कितना प्रोडक्शन है उसके हि आता है आपका एज-sk göra machine यानि की नोटबुक एज-skraering machine पिं करने के बाद आता है आपका फिसे से पित इसके बाद नोट बुक को पीशे से स्क्वेर करने का काम जाता है तो इसके बाद आता है आपका नोटबुक का अच्छा मिल जाता है तो इसके बाद आता है आपका cutting machine जैसे आपने देखा कि दो-दो notebook का set त्यार होता है उनको end में cutting करने के लिए paper cutting machine का इस्तेबाल होता है दोस्तों यह semi automatic paper cutting machine है इसमें आपका मोटर से सारा काम होता है सभी पुश बटन लगे होते हैं जैसे यह वीडियो में देख रहे हैं प्रैस करें हैं तो ऐसे आपने बटन दबाके सारा इसका setting करना होता है तो आप डबल notebook को single में जब convert करते हो तो आपका इसमें सेमी automatic paper cutting machine का इस्तेमाल होता है तो वीडियो देखते रहे हैं तो दोस्तों notebook को त्यार करने के बाद काम आता है उसको पैक करने का तो उसके लिए इस्तमाल होती है notebook shrink packing machine इसमें आपने पांच पांच शेशे notebook का सेट बना के उपर lamination चटा के रख देना है और इसने automatically shrink करके आपके notebook को wrap कर देना है जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं आपने notebook को उसके बीच में lamination चटा के रखना है और इसने automatically आपको shrink wrap करते जाना है तो जिस वज़े से आपका notebook का कोभी moisture नहीं आता है और notebook को जितने मर्जी दिर आप stock में रख सकते हों तो इसका वीडियो आप देख सकते हों कितना आसान काम है यह तो दोस्तो यह था प्रोसेस notebook manufacturing करने का आपने देखा कितनी असानी से आप notebook बना सकते हों दोस्तो यह जो setup आपने देखा अभी चार machine का जो set था यह आपको तकरीमन 6-6.5 लाग के अंदर मिल जाता है जिसमें आप सारी machine ले सकते हैं साथ में raw material भी ले सकते हैं और अपना काम असानी से कहीं भी शुरू कर सकते हैं यह सारा plant आपका single face light में भी चल जाता है और आपका automatic मरलब लेना हो तो वो भी आपको मिल जाता है तो हमारे पास manual से लेके automatic तक कम से कम साथ model available है notebook के तो आपको जैसे का भी requirement हो आप वैसे किया हमें इन number पे contact करके बात कर सकते हो तो दोस्तों यह था आज की वीडियो में अगली वीडियो में हम आपको इसके profit margin के बारे में भी बताएंगे तो हमारे चैनल को subscribe करें और अगली वीडियो देखने के लिए हमारी वीडियो को like और share जरूर करें धन्यवाद